हेलो my dear students, और आज हम बात करने वाले हैं Class 9th के Distance और Displacement के फुल कॉन्सेप्ट के ऊपर। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं Distance और Displacement। तो एक कॉपी पे एक सुंदर सा प्यारा सा हेडिंग डालिए, Distance and Displacement, Distance and Displacement। हाँ, तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसमें Distance का, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम हेडिंग डालते हैं सबसे पहला Distance, तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक हम दो तीन एग्जाम्पल से समझाते हैं। दो तीन एग्जाम्पल क्या है कि मान लीजिए कि ऐसा एक स्क्वायर है, ये स्क्वायर है, ठीक है, ये स्क्वायर ले लिए हम, यहाँ पे एक सर्कल ले लेते हैं, एक स्क्वायर है एक सर्कल है, उसके बाद एक रेक्टेंगल भी ले लेते हैं, ऐसा एक रेक्टेंगल ले लेते हैं। तीन एग्जाम्पल से समझाते हैं आपको। देखिए यहाँ से कोई चलना स्टार्ट किया, यहाँ से ऐसे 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 चला, और इधर से चलते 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 इधर यहाँ तक, मतलब यहाँ से चलते चलते वह यहाँ तक पहुँचा, ठीक है। ये उसका जहाँ से स्टार्ट होता है उसको बोलते हैं इनिशियल, इनिशियल पॉइंट, और जहाँ पे पहुँचता है उसको बोलते हैं फाइनल पॉइंट या फाइनल पोजीशन, ठीक है। तो हमने बोला कि ये स्क्वायर है और स्क्वायर का साइड जो है 5 मीटर है, ए भी 5 मीटर, ए भी 5 मीटर, ए भी 5 मीटर और ए भी 5 मीटर। ये स्क्वायर का साइड 5 मीटर है। तो हम बोलेंगे कि इस केस में Distance कितना है, Distance, Distance का मतलब होता है दूरी। तो कितना दूरी कवर किया, 5 यहाँ से यहाँ और 5 यहाँ से यहाँ। अगर नाम दे दें ए, ओ और बी, तो Distance हो जाएगा ए ओ, ए से लेके ओ तक और फिर ओ से लेके बी तक, A O plus O B. A O है हमारा 5 मीटर, ओ बी है हमारा 5 मीटर, तो 5 और 5 10 मीटर हो जाएगा। कितना मीटर हो जाएगा, 10 मीटर हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तो ए हमारा Distance हुआ इस, इस कंडीशन में। चलिए इसमें समझते हैं थोड़ा सा। अगर कोई यहाँ से चलना स्टार्ट किया है, ए इसका इनिशियल पोजीशन है या इनिशियल पॉइंट यहाँ पे है, कोई चला ऐसे चलते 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 चलते, हाँ, और सर्कल के आधा तक पहुंच गया, यहाँ तक पहुंचा, ठीक है, यहाँ तक। और हम बोलेंगे कि बताइए इस कंडीशन में Distance क्या है, Distance, Distance. तो देखिए आपको पता है कि कोई एक सर्कल में पूरा चलता है तो पूरा मतलब सर्कल का सरकमफ्रेंस 2 पाई आर होता है। अगर कोई एक सर्कल है, सर्कल में पूरा एक राउंड मार लिया तो कितना चलता है, 2 पाई आर, ये सर्कल का सरकमफ्रेंस होता है।
तो ये कितना चला है, सर्कल का आधा चला है। देखिए अगर हम इसको बोल रहे हैं कि हम मान ले रहे हैं कि आधा चला है, ठीक है, और ये इसका सेंटर है, तो यहाँ से चला यहाँ तक, तो Distance कितना हो जाएगा, टोटल पूरा राउंड मारता है तो टू पाई आर. अगर कोई सर्कल पे एक चक्कर लगाए तो two pi r distance cover करता है, और आधा लगाया है तो टू पाई आर मतलब पूरा करता है तो टू पाई आर, और टू पाई आर का ये आधा है, आधा ही है तो two pi r by two, ठीक है, तो टू से टू कट जाएगा। तो इस कंडीशन में हमारा Distance जो आ जाएगा वो Distance बराबर हमारा हो जाएगा पाई आर. Distance बराबर क्या हो जाएगा, पाई आर. बहुत अच्छा, ये हमारा यहाँ पे ले लेते हैं कि अगर कोई यहाँ से इनिशियल पॉइंट यहाँ है, इनिशियल पॉइंट ए है, हाँ, और सुनिएगा ध्यान से, वो पहले यहाँ चलते हैं भाई साहब, इधर इधर दस मीटर इधर चलते हैं, फिर नीचे चलते हैं, नीचे चलते हैं कितना मीटर, नीचे चलते हैं वो हमारे एट मीटर, कितना मीटर, एट मीटर। चलिए, और उसके बाद क्या होता है कि उनका मन जो है थोड़ा सा कन्वर्ट हो जाता है, मतलब मन में कुछ और चलने लगता है और वो थोड़ा सा बैक हो जाते हैं, मतलब इधर से फिर वो लौटने लगते हैं, लौटने लगते हैं और इधर से लौट जाते हैं। चलिए लौट जाते हैं, यहाँ तक लौट जाते हैं, मतलब वापस यहीं आ जाते हैं। तो हम बोलेंगे क्या कि देखिए ये पॉइंट का नाम है ए, ओ और बी, मान लें, तो हम बोलेंगे कि बताइए कोई आदमी यहाँ से चला, पहले दस मीटर चला, दस मीटर चलने के बाद आठ मीटर और नीचे चलता है, उसके बाद उसका मन में कुछ डाइवर्जन आता है और सोचता है कि भाई थोड़ा सा पीछे चलते हैं, और वह पीछे चल लिया, कितना, आठ मीटर और पीछे चल लिया, तो इसका Distance निकालिए। तो Distance अगर निकालना हो तो टोटल पाथ लेंथ को जोड़ दीजिए, Distance is equal to ten metre plus eight metre plus eight metre आया, फिर वापस एट मीटर, एट मीटर, तो टेन और एट एटीन, और एटीन और एट कितना, twenty four, twenty four, twenty four नहीं ट्वेंटी सिक्स, सॉरी, हाँ एटीन और एट ट्वेंटी सिक्स, चलिए ट्वेंटी सिक्स मीटर। ये Distance का कॉन्सेप्ट रहा। अगर इसमें रेडियस दिया हुआ होता तो हम रेडियस यहाँ पे फिलअप कर सकते थे। तो Distance हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं, Distance को, Distance को हम डिफाइन कैसे कर सकते हैं, देखिए तो Distance को डिफाइन कर सकते हैं कि distance is the, distance is the total path length, मतलब जितना रास्ते में हम चलते हैं, total path length, total path length covered by a body, covered by a body, यानी कि कोई कोई बॉडी के द्वारा, कोई भी गाड़ी हो सकता है, कोई इंसान हो सकता है, वह कितना पाथ लेंथ कवर करता है। टोटल पाथ लेंथ याद रखिएगा, टोटल पाथ लेंथ मतलब कि टोटल रास्ता में कितना हम दूरी चलते हैं, वास्तविकता में हम कितना distance कवर किए हैं, कितना हम चले हैं, कितना लेंथ हम चले हैं, उसी को बोलते हैं distance. तो टोटल पाथ लेंथ, जो हमारा रास्ता का टोटल पाथ का जो लेंथ है, उसी को हम बोलते हैं distance. अच्छा, distance जो है एक तरह का स्केलर क्वांटिटी है। ये क्या बोला है भाई, स्केलर क्वांटिटी जानते होंगे तो अच्छी बात है। मतलब ऐसा क्वांटिटी जिसके पास मैग्नीट्यूड हो, डायरेक्शन नहीं हो। एग्जाम्पल के तौर पे हम बस आपको बोले कि हम 26 मीटर हमने distance कवर किया है, तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि हमने 26 मीटर कहाँ चला है और कैसे चला है। 26 मीटर, मीटर हमने ईस्ट चला है या वेस्ट चला है, पता तो नहीं चल रहा है। हम बोले कि हम 10 मीटर distance कवर किए हैं, तो अब 10 मीटर कहाँ किए हैं तो आप नहीं समझ सकते हैं। तो हम 10 मीटर बोलते हैं तो इसमें डायरेक्शन का पता नहीं चल पाता है। तो इसका मतलब distance हमारा स्केलर क्वांटिटी है, इसके पास मैग्नीट्यूड तो है, इसका मेजरमेंट तो कर सकते हैं, लेकिन इसमें डायरेक्शन का कोई सेंस नहीं होता है। हाँ, अगर इसका एसआई यूनिट की बात करें, मेन यूनिट की, एसआई यूनिट की, तो distance का एसआई यूनिट होता है मीटर। मीटर इसको ऐसे डिनोट करेंगे। और इसका सीजीएस यूनिट क्या होता है, छोटा यूनिट, इधर लिख लेते हैं साइड में, ठीक है, इधर सीजीएस यूनिट, सीजीएस यूनिट, तो सीजीएस यूनिट हो जाएगा हमारा सेंटीमीटर। आपको पता है, क्या पता है क्या, वन मीटर में कितना सेंटीमीटर, हंड्रेड सेंटीमीटर। हाँ, ये सारी बातें हैं। अगर डायमेंशन आपको आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता है तो बता देंगे, हम एक वीडियो डालेंगे डायमेंशन का। डायमेंशन, distance का डायमेंशन एल होता है, ब्रैकेट में एल। Distance का, distance एक्चुअली एक लेंथ है, तो ब्रैकेट में एल इसका डायमेंशन होता है। एक कॉन्सेप्ट हमारा है किसका, distance का, ठीक है। हाँ, अब बात करते हैं हम distance के बाद Displacement का, ठीक है। Distance के बाद हम ये आप लिख लीजिए, कॉपी पे नोट कर लीजिए, distance के बाद हम Displacement की बात करते हैं, ठीक है। हाँ, तो चलिए बात करते हैं हम Displacement के ऊपर।
देखिए Displacement, ये Displacement क्या चीज़ होता है भाई? तो देखिए ये क्या है ना, एग्जैक्टली आपको कुछ एग्जाम्पल से ही समझ में आएगा। जैसे कि हम आपको बोले थे कि यह एक स्क्वायर वाला फील्ड है इस तरह से, हाँ, और यह फाइव मीटर का साइड है सभी का, five metre, five metre, five metre, five metre, सभी का साइड फाइव मीटर है। तो हुआ ये कि हम कोई यहाँ से चलना स्टार्ट किया, ये था इसका इनिशियल पोजीशन, इनिशियल पोजीशन या इनिशियल पॉइंट, और यहाँ से वो चलते चलते यहाँ पे पहुँचा और वो है उसका फाइनल पॉइंट। हाँ, तो हम आपसे पूछे थे कि distance कितना है, तो कोई इधर से ऐसे चला और इधर से ऐसे चला, तो पाँच मीटर इधर और पाँच मीटर इधर, दस मीटर, दस मीटर उसका पाथ लेंथ है, तो पाथ लेंथ को ही distance कहते हैं, तो distance तो दस मीटर है, हाँ ठीक है। लेकिन Displacement कैसे डिफाइन है? तो Displacement है कि कोई पार्टिकल या कोई ऑब्जेक्ट कहाँ से चलता है, ये इसका इनिशियल पॉइंट ए है, फाइनल पॉइंट ए है, तो इनिशियल और फाइनल के बीच एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं, और इसी स्ट्रेट लाइन को, इसी शॉर्टेस्ट distance को, ये सबसे यहाँ से यहाँ जाने का ये सबसे छोटा रास्ता है, यहाँ से चला और यहाँ पहुँचा, तो ये कैसे भी चले उससे मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ से यहाँ का जो सबसे छोटा रास्ता तो यही है, तो इसी को बोलते हैं Displacement. क्या बोलते हैं? Displacement. यानी कि अगर इसका नाम दे दे ए, ओ और बी, तो यहाँ पे ए ओ और फिर चलेंगे ओ बी, तो ये हमारा होगा distance, ये हमारा होगा distance. लेकिन ए से बी डायरेक्टली आ जाएंगे, ए से बी जो है डायरेक्टली आ जाएंगे, तो वो हमारा हो जाएगा Displacement. तो Displacement क्या है? तो Displacement है हमारा शॉर्टेस्ट distance, शॉर्टेस्ट distance किसके किसके बीच? तो इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच, shortest distance between initial position and final position. Initial position और फाइनल पोजीशन के बीच का जो सबसे शॉर्टेस्ट दूरी है उसी को Displacement कहते हैं। इसको कैसे निकालेंगे? तो देखिए आप ट्रायंगल वाला रूल लगाइए, वो वाला Pythagoras theorem, Pythagoras eight class में आपने पढ़ा था, हाँ, ए फाइव और A five, five metre A five metre, A निकालना है, तो ये हाइपोटेनस है, तो एच स्क्वायर बराबर P square plus B square, H square is equal to P है फाइव, फाइव का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, तो एच स्क्वायर बराबर पच्चीस प्लस पच्चीस, तो एच स्क्वायर बराबर पचास, एच बराबर अंडर रूट पचास, तो एच बराबर इसको पच्चीस इंटू टू लिखेंगे तो एच बराबर फाइव रूट टू आ जाएगा, फाइव रूट टू क्या आ जाएगा?
फाइव रूट टू। गर्मी है थोड़ा सा, फैन ऑन इसीलिए नहीं किए हैं क्योंकि वीडियो थोड़ा सा हिलने लगता है, ठीक है, इसी वजह से। हाँ तो देखिए फाइव रूट टू, तो फाइव रूट टू मीटर आएगा ये वाला, फाइव रूट टू मीटर। तो Displacement हमारा हो जाएगा कितना, five root two metre. Distance कितना हो जाएगा, फाइव और फाइव टेन मीटर, ये बात है, ठीक है। हाँ तो Distance Displacement क्या है, तो इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच का जो सबसे छोटा सा जो रास्ता होगा, सबसे शॉर्टकट रास्ता, उसी को बोलेंगे Displacement. जैसे कि ए पॉइंट ए है, ए पॉइंट बी है, ए से बी जाने का और बहुत सारा रास्ता हो सकता है, इधर से इधर से, ये सब Distance है, लेकिन Displacement ए होगा बस, एकदम सीधा ए। ए मतलब कि दो पॉइंट का Displacement ए ही होता है कि एकदम उनके बीच इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच एक सीधा लाइन खींच दीजिए, वही हमारा Displacement होता है, ठीक है। इनिशियल और फाइनल के बीच का शॉर्टेस्ट Distance, ठीक है। हाँ तो ये तो डेफिनेशन रहा। Displacement हमारा है वेक्टर क्वांटिटी, मतलब इसके पास डायरेक्शन भी होता है। चलिए इसमें आपको एक चीज क्लियर करते हैं। देखिए हम अगर लिखते हैं, सुनिए ध्यान से, यहाँ पे Displacement फाइव रूट टू आया है, तो आप तो बोलेंगे कि Distance भी, मतलब इससे भी डायरेक्शन कहाँ पता चल रहा है। वेक्टर क्वांटिटी उसको बोलते हैं जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों रहे। तो हम बोलेंगे कि सुनिएगा ध्यान से, Displacement बराबर फाइव रूट टू मीटर। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि Displacement फाइव रूट टू नहीं है। पहले क्लियर कर देते हैं आपको, Displacement फाइव रूट टू नहीं है। क्या है नहीं है भाई Displacement? देखिए Displacement के पास होता है मैग्नीट्यूड और Displacement के पास होता है डायरेक्शन। Displacement के पास होता है मैग्नीट्यूड और Displacement के पास होता है डायरेक्शन। तो ये फाइव रूट टू मीटर जो है, फाइव रूट टू मीटर जो है, ये एक्चुअली Displacement का मैग्नीट्यूड है। ये क्या है? Displacement का मैग्नीट्यूड है फाइव रूट टू मीटर। अगर इसमें डायरेक्शन ऐड करेंगे तब ही जाके Displacement बनेगा, ठीक है। तो Displacement फाइव रूट टू मीटर जब भी बोले तो आपको समझ जाना है कि हम Displacement का मैग्नीट्यूड बोल रहे हैं, उसका डायरेक्शन के बारे में आपको नहीं बता रहे हैं, ठीक है। हाँ, डायरेक्शन हो सकता है कि five root two metre north, five root two metre south, five root two metre in X axis, five root two metre in Y axis, कुछ भी हो सकता है। तो ध्यान दीजिएगा इस बात के बारे में कि Displacement फाइव रूट टू लिखा हुआ है, इसका मतलब वह उसका मैग्नीट्यूड लिखा हुआ है, ठीक है, डायरेक्शन इससे नहीं पता चल रहा है। अगर मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों ऐड करेंगे, एक साथ लिखेंगे, देखिए ये देखिए एग्जाम्पल के तौर पे हम बोले कि five metre in east, five metre east, five metre eastward, तो यह Displacement है, क्योंकि पाँच मीटर बता रहा है मैग्नीट्यूड और ईस्टवर्ड बता रहा है डायरेक्शन। तो यह एक्चुअली में पाँच, फाइव मीटर ईस्टवर्ड मतलब मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों पता चल रहा है, तो यह Displacement है, ठीक है। हाँ, और अगर फाइव मीटर बस लिखेंगे तो यह Displacement का मैग्नीट्यूड है। चलिए ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। हाँ, Displacement वेक्टर क्वांटिटी है। अगर Displacement का एसआई यूनिट की बात करें तो Displacement का एसआई यूनिट क्या होता है, मीटर होता है। सीजीएस यूनिट की बात करें, सीजीएस यूनिट की बात करें तो सीजीएस यूनिट की बात करें तो सेंटीमीटर होता है। डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन इसका भी वही होता है जो उसका होता था, एल, डायमेंशन एल होगा, ठीक है। डायमेंशन में कोई दिक्कत नहीं है, डायमेंशन तो एल होगा। हाँ, अब बात है कि distance और Displacement का कॉन्सेप्ट तो समझा दिए, इस पे एक छोटा-छोटा और क्वेश्चंस लेते हैं और आपके डाउट को दूर करते हैं, ठीक है। चलिए तो इसको मिटाते हैं। देखिए बात ऐसा है कि अगर हम यहाँ से यहाँ चलते हैं पॉइंट ए से पॉइंट बी, ठीक है, पॉइंट ए से पॉइंट बी, और यहाँ का दस मीटर है, यहाँ से यहाँ का लेंथ टेन मीटर है। हम बोलेंगे कि distance बताइए, distance बताइए, तो आप बोलेंगे टेन मीटर। हम बोलेंगे Displacement बताइए, मतलब Displacement का मैग्नीट्यूड बताइए, तो Displacement भी टेन मीटर। अच्छा, इस कंडीशन में distance भी टेन मीटर और Displacement भी टेन मीटर। क्या यहाँ से हम आपको समझाना चाह रहे हैं और क्या आप यहाँ से समझ सकते हैं कि अगर स्ट्रेट लाइन मोशन हो रहा है, अगर मोशन कैसे लाइन में हो रहा है, स्ट्रेट लाइन में अगर मोशन हो रहा है, अभी मत बोलिएगा स्पेलिंग गलत लिखा गया था, स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन में मोशन हो रहा है, ठीक है, और मोशन इस तरह से हो रहा है without changing direction, without changing, without changing direction. अगर मोशन स्ट्रेट लाइन में हो रहा है, मतलब कि कोई वस्तु सीधा चल रहा है, ठीक है, हाँ, और उसका डायरेक्शन नहीं बदल रहा है, जैसे यहाँ पे देखिए कोई ऐसे चल रहा है, ए से बी चला बिना डायरेक्शन चेंज किए, तब, तब इस केस में distance और Displacement, Displacement का मैग्नीट्यूड, Displacement का, क्योंकि Displacement लिखेंगे तो फिर डायरेक्शन का खेल आ जाएगा। ऐसे लिखते हैं Displacement लिख के दोनों तरफ ऐसे ब्रैकेट डाल दीजिए, मॉड लगा दीजिए, मतलब Displacement का मैग्नीट्यूड, मतलब distance और Displacement बराबर होता है, ठीक है।
कब, कैसे केस में, जब स्ट्रेट लाइन में मोशन हो रहा है बिना डायरेक्शन को चेंज किए, तब उस कंडीशन में Distance और Displacement बराबर रहता है। अच्छा, अगर स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं है तो Distance और Displacement बराबर नहीं रहेगा, एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी है। जैसे कि अगर कोई ऐसे चला, फिर ऐसे चला, इधर तीन मीटर चला और इधर चला चार मीटर, इधर से इधर और इधर से इधर, और स्टार्ट किया यहाँ से, पहुंचा यहाँ से, तो उसका Distance जो आएगा वह Distance आएगा, Distance बराबर आएगा हमारा seven metre, three plus four seven metre, और Displacement आएगा कितना, Displacement कितना आएगा, तो स्टार्टिंग पॉइंट ए है, इनिशियल पॉइंट ए है और उसका फाइनल पॉइंट ए है, तो इनिशियल से फाइनल के बीच का जो सबसे छोटा दूरी होता है, या इनिशियल और फाइनल के बीच बस एक आप लाइन ड्रॉ कर दीजिए, ठीक है, एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, उसी लाइन को बोलते हैं हम Displacement. तो Displacement यहाँ पे कितना है, तो Displacement अगर पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो थ्री का स्क्वायर फोर का स्क्वायर अंडर रूट पच्चीस आएगा और पच्चीस हो जाएगा हमारा फाइव मीटर, ठीक है, ये फाइव मीटर। तो ये हमारा यहाँ पे हुआ Displacement हुआ। तो यहाँ पे हमने देखा कि देखिए यहाँ पे सेम नहीं हुआ, अगर स्ट्रेट लाइन मोशन नहीं है तो ये दोनों सेम नहीं होंगे। चलिए बात अब करते हैं हम किसका, यहाँ पे एक और चीज़ देखने के लिए मिल रहा है कि अगर हम यहाँ से आपसे पूछें कि Distance, सुनिए, Distance बटा Displacement, Distance बाय Displacement, देखिए एक और चीज़ समझिए यहाँ पे, Distance बाय Displacement, अगर हम बोले कि Distance बाय Displacement करिए तो Distance यहाँ पे था टेन मीटर, Displacement का मैग्नीट्यूड भी था टेन मीटर, तो टेन मीटर टेन मीटर कट गया, टेन मीटर टेन मीटर कट गया। अरे मैग्नीट्यूड ऐसे लगाने के लिए ध्यान नहीं रहता है, ठीक है, चलेगा ऐसे भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो कट गया, आ गया कितना वन, Distance बाय Displacement का रेशियो आ गया वन। अगर इस केस में हम पूछें कि यहाँ का Distance, यहाँ का Distance अब बाय यहाँ का Displacement निकालिए तो, तो Distance यहाँ पे है सेवन मीटर और Displacement है फाइव मीटर, तो मीटर से मीटर कट गया। अब फाइव से सेवन में वन बार में five two point zero four, तो आएगा वन पॉइंट कितना फोर, कितना आएगा वन पॉइंट फोर, यहाँ कितना आया वन। तो क्या समझ में आता है, एक बढ़िया सा एक क्वेश्चन बनता है। देखिए वो आप ध्यान रखिएगा कि Distance बाय Displacement का रेशियो या Distance बाय Displacement का जो रेशियो है वो, वो हमेशा एक से बड़ा रहता है। देखिए 1.4 आया है, और नहीं तो एक के बराबर भी रह सकता है। Distance बटा Displacement जब भी, भी करेंगे, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कि ratio of distance by displacement क्या हो सकता है, greater than one, less than one, equal to one, ऐसे करके बहुत सारा आता है। इसको बोलेंगे ratio of distance by displacement greater than one और इक्वल टू वन, एक से ज्यादा हो सकता है या एक के बराबर हो सकता है। क्यों भाई? देखिए Distance और Displacement में Distance हमेशा बड़ा रहता है, हमेशा बराबर एक ही केस में रहेगा जब सीधा सीधा मोशन हो रहा है सीधा, तो उसमें Distance Displacement बराबर, नहीं तो हर केस में Distance बड़ा और Displacement छोटा। तो न्यूमरेटर बड़ा है, न्यूमरेटर बड़ा है और डिनोमिनेटर छोटा है, तो जब ऊपर वाला क्वांटिटी बड़ा और नीचे वाला छोटा, तो भाई हमेशा तो वन से बड़ा ही रिजल्ट आएगा ना। हाँ देख लीजिए ऊपर आठ है और नीचे सात है, तो इसको करेंगे तो वन से ज़्यादा ही आएगा, वन पॉइंट समथिंग, ठीक है। ऊपर चार है और नीचे तीन है तो भी वन से ज़्यादा ही आएगा। तो ये बात समझना है। और अगर यही आपको रिवर्स कर दें, Displacement, Displacement बाय Distance, इसका रेशियो क्या आएगा, तो इसका रेशियो साइन भी उल्टा हो जाएगा, जब ये रिवर्स हुआ तो साइन भी उल्टा, इसका हमेशा वन से कम आएगा। निकाल के देख सकते हैं, वन से कम या वन के बराबर, इस केस में तो बराबर आ जाएगा तो वन हो जाएगा, टेन बाई टेन वन, चाहे Distance बाय Displacement चाहे Displacement बाय Distance करेंगे तो इसमें भी वन आ जाएगा। हाँ लेकिन इसमें देखेंगे तो इसमें जो सेवन बाई फाइव हुआ है तो फाइव बाई सेवन हो जाएगा अगर Displacement बाय Distance करेंगे तो। देखिए भाई यहाँ पे फाइव बाई सेवन हो जाएगा Displacement बाय Distance, तो सात से पाँच में डिवाइड देंगे तो जीरो पॉइंट समथिंग आएगा, एक से कम ही आएगा। तो यही बात है, दोनों चीज़ों को ध्यान रखिएगा। Distance बाय Displacement एक से बड़ा होता है या एक के बराबर होता है, और Displacement बाय Distance एक से छोटा होता है या एक के बराबर होता है, ठीक है, ऐसी बात है। हाँ और एक बात और कि आप जो Distance Displacement का जो कॉन्सेप्ट समझे हैं, इसमें एक दो बात ध्यान देनी होती है कि एक यहाँ पे एक लास्ट और इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देते हैं कि Distance, Distance हमेशा Displacement से बड़ा होगा। रुकिए एक मिनट, ए भाई Displacement है, डॉक्टर वाला राइटिंग समझ जाना, Distance और ये Displacement, Distance हमेशा Displacement से बड़ा होगा, लेकिन कभी-कभी बराबर भी हो सकता है। हाँ लेकिन आपको पता है हम Displacement के मैग्नीट्यूड की बात करते हैं तो दोनों तरफ ऐसे लगा दीजिएगा, distance greater, distance greater than displacement या इक्वल टू भी Displacement हो सकता है। कब होता है? तो स्ट्रेट लाइन मोशन में, ठीक है। हाँ और यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट लास्ट में ही डिस्कशन करना होता है और वो वाकई में इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए Distance और Displacement का एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट हम यहाँ लेते हैं।
कि भाई कोई भी अगर पार्टिकल जो है, सुनिए, for a course of motion, यानी कि अगर किसी का मोशन हो रहा है या मोशन हुआ है, ठीक है, तो distance can never be negative या जीरो। मतलब कि distance कभी भी ना तो जीरो हो सकता है ना निगेटिव हो सकता है, अगर मोशन हुआ है तो, या कोई चल रहा है तो। वैसे अगर रुका हुआ भी है भाई, distance मतलब total path length, total path length मतलब अगर कोई चलता है तो कुछ ना कुछ पाथ का तो लेंथ रहेगा ही भाई, तो उसका distance कभी भी किसी का जीरो नहीं होता है ना निगेटिव हो सकता है। लेकिन Displacement जीरो हो सकता है और निगेटिव भी हो सकता है। कैसे समझाते हैं। Displacement can be zero as well as negative. जितने भी वेक्टर क्वांटिटी हैं वो सारे के सारे जीरो हो सकते हैं या निगेटिव भी हो सकते हैं। देखिए हम जैसे बोलेंगे, देखिए ध्यान से, हम बोलेंगे कि कोई यहाँ से चला और यहाँ से इधर चला, ठीक है, टू मीटर, तो टू मीटर चला तो ध्यान दीजिएगा Displacement हम बोलेंगे टू, सुनिए यह है एक्स एक्सिस, यह है वाई एक्सिस और यह है माइनस एक्स एक्सिस, यह है माइनस वाई एक्सिस, ठीक है, निगेटिव वाई एक्सिस। हाँ, अगर हम पूछें कि दो मीटर चले हैं तो हम क्या लिखेंगे, सुनिए ध्यान से, यहाँ पे आपको एक चीज बता रहे हैं, अगर एक्स एक्सिस में कुछ डायरेक्शन रिप्रेजेंट करना है तो हम आई कैप से रिप्रेजेंट करते हैं। एक्स एक्सिस में आई कैप, वाई एक्सिस के लिए जे कैप, और जेड एक्सिस होता है जिसको हम अभी नहीं दिखा रहे हैं, आई कैप इधर चलेगा, ऊपर चलेगा तो जे कैप, इधर चलेगा तो माइनस आई कैप, और नीचे चलेगा तो माइनस जे कैप। अगर कोई इधर चला है दो मीटर तो बोलेंगे कि टू मीटर आई कैप। ये क्या है, यह है हमारा Displacement. Displacement को एस से रिप्रेजेंट करते हैं, एस वेक्टर, एस वेक्टर मतलब Displacement. तो यहाँ का Displacement है हमारा टू मीटर आई कैप। अगर कोई इधर चल ले, इधर चल ले पाँच मीटर, तो इसका Displacement कितना हो जाएगा, इसका Displacement हो जाएगा, सुनिएगा ध्यान से, पाँच मीटर तो चला है लेकिन किधर चला है, माइनस आई में, तो यहाँ पे लगाएंगे माइनस आई कैप, तो माइनस को आगे ले लेंगे तो minus five metre I cap, ठीक है, minus five metre I cap. तो देखिए Displacement निगेटिव में भी हो सकता है, इधर चलेगा तो Displacement पॉजिटिव, इधर चलेगा तो Displacement निगेटिव, ऊपर चलेगा तो Displacement पॉजिटिव और नीचे चलेगा तो Displacement निगेटिव, लेकिन distance हर केस में पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है, ये बात है। तो distance और Displacement का हमने पूरा कॉन्सेप्ट कवर किया। देखने दीजिए कि ज़्यादा वीडियो लंबा ना बन जाए, कितना मिनट का हो गया है हमारा, ट्वेंटी सेवन मिनट हो गया, ठीक है। तो ये distance और Displacement का हमने कॉन्सेप्ट लिया। कुछ और बातें बता देते हैं। देखिए आ, वो टर्म है हमारा position vector. Position vector, position vector क्या है? पोजीशन वेक्टर देखिएगा ध्यान से, हम बोलेंगे कि देखिए ध्यान से कि अगर कोई पॉइंट यहाँ पे है, ठीक है, अगर कोई पॉइंट यहाँ पे है और इस पी पॉइंट का नाम है पी, आप ये पॉइंट देखिए, अगर हम यहाँ पे ऐसे कुछ दे दे, ऐसे हम इसको एक्सिस से रिप्रेजेंट कर दें ऐसे, पाँच, एक सेकेंड, इसको ऐसे लिख सकते हैं two four six eight ten twelve ऐसे, और इधर फाइव टेन फिफ्टीन, थोड़ा छोटा नंबर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। देखिए हम क्या बोल रहे हैं, पॉइंट पी कहाँ है, हम बोल रहे हैं कि पॉइंट पी का पोजीशन वेक्टर लिखिए, इसको बोलते हैं ओरिजिन, इसको बोलते हैं ओरिजिन ओ, ठीक है। पॉइंट पी है कहाँ, तो पॉइंट पी आगे है, एक्स एक्सिस में भी कुछ है, वाई एक्सिस में भी कुछ है। तो एक्स एक्सिस में अगर देखा जाए तो एक्स एक्सिस में एट के सामने है और वाई एक्सिस में देखा जाए तो सिक्स के सामने है। तो पॉइंट पी का लोकेशन हुआ एट कॉमा सिक्स, मतलब एक्स पहले एक्स वाला फिर वाई वाला, एक्स में एट यूनिट आगे है और वाई में सिक्स यूनिट आगे है। तो इसका पोजीशन वेक्टर क्या होगा, पोजीशन वेक्टर बताते हैं कैसे, बस सुनिए ध्यान से, एट आई कैप और सिक्स जे कैप, ऐसे एट आई कैप और सिक्स जे कैप, यही पोजीशन वेक्टर हुआ। आई कैप मतलब एक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, जे कैप मतलब वाई को रिप्रेजेंट कर रहा है, और यहां से लाइन ऐसे ड्रॉ कर देंगे, ऐसे ऐसे ऐसे, और इसको बोल देंगे ओपी वेक्टर। ओ से पी तक जो वेक्टर बना इसी को बोलते हैं पोजीशन वेक्टर। ये है क्या, अगर हम पूछेंगे यह क्या है तो आपको बोलना है कि ये है पोजीशन वेक्टर। किसका पोजीशन वेक्टर? पॉइंट पी का पोजीशन वेक्टर। अगर यहाँ पे रहता सेवन और फोर तो सेवन आई कैप और फोर जे कैप वैसे हो जाता position vector of point P. ये क्या बताता है पोजीशन वेक्टर? तो किसी भी पॉइंट का लोकेशन बताता है, वो कहाँ है, स्पेस में कहाँ एग्जिस्ट कर रहा है, प्लेन में कहाँ पे है। चलिए, हाँ, अगर हम बोले कि यहाँ पे एक पॉइंट है, मान लीजिए एक पॉइंट यहाँ पे है, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे, और ये पॉइंट जो है हम बोलेंगे कि इस पॉइंट का नाम है क्यू। पॉइंट का नाम क्या है? क्यू। और ये क्यू कहाँ है? तो देखिए अगर ऊपर में देखिएगा तो यह टू के सामने है और आगे में देखिएगा तो यह टेन के सामने है। तो इसका लोकेशन हो गया टेन कॉमा एक्स में टेन और वाई में two, ten comma two, ten comma two. तो हम बोलेंगे क्यू पॉइंट का पोजीशन वेक्टर बताइए, तो कुछ नहीं, टेन आई कैप plus two J cap, ten I cap plus two J cap. अच्छा, अब इसको कैसे, अब वेक्टर मिला दीजिए, वही चीज़ है, ये इसी को बोल दिए पोजीशन वेक्टर। इसका नाम क्या है बोलिए, ये जो एरो गया यही है पोजीशन वेक्टर। किसका पोजीशन वेक्टर? पॉइंट क्यू का। लिखाता कैसे है, तो O Q vector, O Q vector, O Q vector, O Q vector, ठीक है, ओ क्यू वेक्टर ये है हमारा दोनों पॉइंट का पोजीशन वेक्टर। अगर हम बोले पोजीशन वेक्टर निकालिए तो ऐसे निकाल सकते हैं। हाँ ध्यान रहे, यहाँ पे अगर आपसे हम एक क्वेश्चन पूछ दें तो उसमें बहुत लोग फंस जाते हैं, उसमें आपको नहीं फंसना है। हाँ यहाँ पे हम बोलेंगे कि भाई ओपी वेक्टर तो आ गया इतना, हम बोलेंगे ओपी का पाथ लेंथ कितना है, तो आपको वेक्टर में बताए थे कि कैसे निकालते हैं, ठीक है। कोई भी वेक्टर है, जैसे यहाँ पे आपको बता देते हैं, अगर हम बोले थ्री आई कैप आप फोर जे कैप, सुनिए ध्यान से, हम बोलेंगे कि मेरे पास three i cap four j cap, मेरे पास इतना लाख रुपया है, ठीक है, मेरे पास इतना रुपया है, तो आप आपको कैसे पता कि मेरे पास कितना रुपया है, तो आप क्या करिएगा, आप इसको अंडर रूट में लीजिएगा और तीन का स्क्वायर करिए, तो तीन का स्क्वायर नौ और चार का स्क्वायर सोलह, तो अंडर रूट हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो हो जाएगा फाइव। मेरे पास इतना रुपया है, ठीक है, समझ आया बात? हाँ कितना, पाँच रुपया है मेरे पास अभी पैकेट में। हाँ अगर हम बोले कि पता है आ, सिक्स आई कैप और कितना ले लेते हैं, और eight j cap, six i cap और eight j cap, six i cap और एट जे कैप, ये क्या है, आप, आप जो है, आप क्या नेक्स्ट इस क्लास में जाने वाले हो, हाँ हाँ आप इस क्लास में जाने वाले हो, सिक्स आई कैप और एट जे कैप अगली बार। अभी नाइन्थ में पढ़ रहे हो, अगर अभी नाइन्थ में पढ़ रहे हो तो अगली साल टेंथ में जाओगे। ये टेन है, कैसे टेन है हमें तो नहीं दिख रहा है। अरे भाई सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, एट का square sixty four, under root hundred और अंडर रूट हंड्रेड होता है टेन। तो आपको करने आना चाहिए। ओपी वेक्टर इतना है और हम बोलेंगे कि ओ से पी का पाथ लेंथ कितना है, तो under root eight square plus six square, eight square six square करेंगे तो कितना, कितना हंड्रेड, अंडर रूट हंड्रेड तो टेन, टेन मीटर, अगर मीटर में है तो मीटर में। समझ में आया बात? ऐसे करने आना चाहिए। हाँ आपको सब चीज़ बता दिए, ऑलमोस्ट एक लास्ट स्टेप बचा हुआ है, बस वो आप जान लीजिए। वो क्या है वो देखिए, वो यह चीज़ है कि अगर हम आपसे पूछें कि पी क्यू वेक्टर बताइए, P Q vector, P Q vector, P Q vector, P से क्यू तक जो एक वेक्टर आ रहा है ऐसे ऐसे, या हम दूसरा क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे पी क्यू वेक्टर, दूसरा क्वेश्चन पूछ सकते हैं क्यूपी वेक्टर, ऐसे ए वाला, दोनों तो एक ही है, अलग अलग क्या है, निकाल के देखते हैं। जब आपसे हम पी क्यू वेक्टर पूछे ना, पी क्यू वेक्टर पी से क्यू, तो आप क्या करिएगा, जब पी से क्यू पूछें तो क्यू का, क्यू का जो पोजीशन वेक्टर है उसमें से पी का पोजीशन वेक्टर घटा दीजिएगा। पी क्यू वेक्टर पी से क्यू, फाइनल माइनस इनिशियल, तो पी से क्यू जा रहे हैं तो क्यू का पोजीशन वेक्टर कितना है, ten I cap plus two J cap, ठीक है, और माइनस करेंगे, माइनस करेंगे, कहां से स्टार्ट किए थे, पी से, तो पी का position vector eight I cap plus six J cap, ठीक है। हाँ, अब क्या करेंगे, तो टेन आई कैप में से एट आई कैप गया तो टू आई कैप, अच्छा, और टू जे कैप और माइनस सिक्स जे कैप, तो माइनस सिक्स और plus two minus four J cap, तो हमारा पी क्यू वेक्टर ए आ गया, P Q vector two I cap minus four J cap. हाँ, हम बोले क्यू पी वेक्टर निकालिए, तो क्यू से पी जा रहे हैं तो पहले पी का लिखेंगे, फाइनली पहुंचे पी पे, शुरुआत की क्यू से, क्यू पी वेक्टर, तो पी का position vector eight I cap plus six J cap और फाइनल माइनस इनिशियल स्टार्ट यहां से किए थे तो ten I cap plus two J cap, ऐसे। अब हम एट आई कैप में से टेन आई कैप घटाएंगे तो माइनस टू आई कैप, ठीक है। आई कैप जे कैप क्या होता है भैया, कुछ नहीं समझ में आ रहा है। अरे भाई यह बताता है कि एक्स में कितना यूनिट है, वाई में कितना यूनिट है, बस सिंपल। तो eight minus ten minus two I cap six और माइनस टू, तो सिक्स माइनस टू कितना हो जाएगा, सिक्स में से टू गया plus four plus four J cap, ये आ गया, निकाल दिए। तो आपको पता रहना चाहिए, कोई ऐसे दे दे और ऐसे दे दे और दोनों के बीच का वेक्टर पूछे, दूरी पूछे, बता सकते हैं। हम पूछेंगे नहीं बताइए ये दोनों के बीच का पाथ लेंथ कितना है, दोनों के बीच का शॉर्टेस्ट Distance कितना है। तो भाई आपको लग रहा है कि पी क्यू वेक्टर या ओपी वेक्टर अलग-अलग है क्या? तो हाँ, वेक्टर अलग-अलग है। देखिए इसमें टू आई या माइनस फोर जे है, I minus two I plus four J है, वेक्टर अलग-अलग है लेकिन दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है। मतलब ये जो लेंथ जो है ना, चाहे पी से क्यू जाइए चाहे क्यू से पी जाइए, लेंथ तो बराबर है, रास्ता तो बराबर है। कैसे? तो देखिए, तो इसका हम बोले चलिए इसका बताइए, इसका सोल्व करिए कितना, कितना मीटर आएगा। बाय the way इतना मीटर है तो कितना मीटर, अंडर रूट टू का स्क्वायर फोर और माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो अंडर रूट ट्वेंटी मीटर है, यानी कि पी क्यू ट्वेंटी मीटर है, मैग्नीट्यूड ट्वेंटी मीटर है। और हम बोलेंगे इसका मैग्नीट्यूड बताइए, तो अंडर रूट टू का स्क्वायर फोर माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर और फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो अंडर रूट ट्वेंटी मीटर है, ठीक है। दोनों चाहे पी से क्यू जाइए चाहे क्यू से पी जाइए, बात तो सही सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, और लास्ट कॉन्सेप्ट जो है वो, लास्ट कॉन्सेप्ट जो है वो, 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 वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ, ध्यान दीजिएगा लास्ट कॉन्सेप्ट।
देखिए ये है कि ये सर्कल है, सर्कल में कोई चलना स्टार्ट किया पॉइंट ए से, अब पॉइंट ए से चलते चलते पॉइंट बी तक पहुंचा, तो यहाँ पे उसका सेंटर है। तो देखिए यहाँ से वह चलता है तो ए से बी पहुंचा, और हम बोल रहे हैं कि ए से बी जो है वो एंगल जो है वो 60 डिग्री बना रहा है। कितना डिग्री बना रहा है? 60 डिग्री। मतलब ए, ए से बी चला और इस पॉइंट को यहाँ से मिलाए, इस पॉइंट को यहाँ से मिलाए, तो एंगल जो है 60 डिग्री बन रहा है। पहले आपको एक इसमें सिंपल सा क्वेश्चन लेके दिखाते हैं, एक दो। चलिए क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन लेते हैं कि एक सर्कल है और सर्कल से कोई यहाँ से यहाँ चला है, यहाँ से यहाँ चला है, इसका सेंटर है, सेंटर है, और कोई पॉइंट ए से बी तक चला है, ये इसका इनिशियल पोजीशन है और ये इसका फाइनल पोजीशन है, ठीक है। और इसका रेडियस जो है ऐसे मिला लेते हैं, ये रेडियस है, ये भी तो रेडियस ही है, इसका रेडियस 7 मीटर है। कितना मीटर है? 7 मीटर। हम बोलेंगे कि बताइए इसका Distance कितना है, Distance. तो सर्कल पे कोई एक चक्कर लगाता है तो 2 पाई आर, ये आधा चक्कर लगाया है तो आधा चक्कर लगाया है तो 2 पाई आर मतलब पूरा चक्कर, आप पूरे चक्कर का आधा चक्कर मतलब 2 से डिवाइड दे देंगे तो पाई आर, पाई मतलब पाई और रेडियस है हमारा 7, तो 7 पाई या पाई का value twenty two by seven into seven cut गया, 22 मीटर आ गया, यानी कि Distance तो 22 मीटर है। हम आपसे पूछेंगे कि चलिए बताइए Displacement कितना है, इसका Displacement बताइए। तो आप Displacement अगर हम आपसे पूछते हैं कि Displacement बताइए, तो Displacement इनिशियल ए है, फाइनल ए है। इनिशियल और फाइनल के बीच का जो सबसे छोटा Distance है उसी को Displacement कहते हैं। तो यहाँ से और यहाँ से दोनों के बीच का छोटा Distance तो यही वाला है। इनिशियल सबसे बढ़िया ट्रिक है भाई, इनिशियल और फाइनल के बीच में एक सीधा लाइन ड्रॉ करो, वही होता है Displacement, ठीक है। हाँ, तो Displacement हो गया 7 मीटर इधर और ये भी रेडियस है तो 7 मीटर, तो 7 7 कितना मीटर, 7 मीटर प्लस 7 मीटर यानी कि कितना मीटर, 14 मीटर। अच्छा ये तो ठीक है, बना दिए भाई, कोई दिक्कत नहीं हुआ बनाने में। अच्छा बना दिए, अब बनाओ भाई, अब बनाओ। ये सर्कल है, सर्कल में कोई यहाँ से चलता है और यहाँ तक पहुँचता है और उसका जो मतलब यहाँ से चलता है तो इसका ये रेडियस है, मतलब रेडियस बना लिए यहाँ से ऐसे है तो दोनों रेडियस ही, 7 मीटर रेडियस है, रेडियस है 7 मीटर और चला है यहाँ से यहाँ और दोनों के बीच का कुछ एंगल बन रहा है 60 डिग्री। अब बोल रहा है क्या कि भाई 60 डिग्री एंगल बन रहा है। अब एक बात बताओ कि इसका Distance कितना है और Displacement कितना है, Distance कितना है और Displacement कितना है। हाँ एक क्वेश्चन मजेदार हो गया Distance और Displacement. तो देखिए यहाँ पे तो हम बना लिए थे, अब यहाँ पे बनाते हैं इसका Distance. देखिए तो हम बोलेंगे कि देखिए Distance का जहाँ तक सवाल है तो Distance कैसे निकालेंगे, तो हम बोलेंगे कि देखिए अगर कोई पूरा चक्कर घूमता है, पूरा चक्कर मतलब 360 डिग्री घूम जाता है, तो उसका Distance कितना आता है, तो उसका Distance आता है टू पाई are. अगर 360 डिग्री कोई घूमता है, सर्कल का एक चक्कर लगाता है 360 डिग्री, तो टू पाई are. तो हम बोलेंगे यूनिटरी मेथड से वन डिग्री कितना, मतलब 360 डिग्री घूमता है तो टू पाई are चलता है, तो वन डिग्री घूमेगा तो कितना चलेगा, तो two pi R, one degree घूमेगा तो चलेगा two pi R by three sixty, ठीक है। तो वन डिग्री में इतना चलता है, तो सिक्सटी डिग्री में कितना चलेगा, तो देखिए सिक्सटी डिग्री में कितना Distance चला होगा, तो टू एक डिग्री के निकल, निकल गया है two pi R by three sixty, एक डिग्री के लिए है, और सिक्सटी डिग्री के लिए चाहिए तो इसमें सिक्सटी से गुना कर देंगे, तो देखिए सिक्सटी से कट जाएगा छः बार में और टू से कट जाएगा थ्री बार में, तो हो जाएगा पाई आर बाई थ्री, और आर के जगह भर देते हैं सेवन मीटर और नीचे है थ्री, तो हमारा हो जाएगा कितना, पाई के जगह पे, पाई के जगह पे अगर वैल्यू हम यहाँ पे डालें तो ट्वेंटी टू बाई सेवन और इंटू सेवन और बाई थ्री, सेवन सेवन कट गया, twenty two by three, twenty two by three, देखिए ट्वेंटी टू बाई सेवन और ट्वेंटी टू बाई थ्री मीटर हमारा आंसर आया। वो क्या आया, Distance आया। क्या आया, Distance आया। चलिए ठीक है, हाँ अब बात करते हैं, सुनिएगा ध्यान से, अगर हम बात करें किसके लिए, Displacement का, ठीक है, Displacement ए से बी, तो इस इनिशियल पॉइंट ए है, फाइनल पॉइंट ए है, तो दोनों के बीच का एक लाइन खींचिए पहले, ठीक है, और यही मेरा Displacement है। तो याद रखिएगा सर्कल में जब भी भी Displacement निकालना हो, सर्कल में जब भी भी Displacement निकालना हो तो एक फॉर्मूला याद रखिएगा Displacement का, एस, एस बराबर two R sine theta by two, two R sine theta by two. ये क्या भाई बहुत मस्त फॉर्मूला है Displacement का, two R sine theta by two, two R sine theta by two. तो क्या है, S is equal to two into, अब यहाँ पे रेडियस कितना है सेवन और साइन और थीटा कितना है एंगल सिक्सटी डिग्री और बाई टू, ऐसे करेंगे तो एस इज इक्वल टू, देखिए थीटा मतलब एंगल, टू इंटू सेवन हो गया फोर्टीन और into sine sixty by two तो हो गया साइन थर्टी, और थोड़ा सा अगर एंगल वेंगल याद हो तो फोर्टीन इंटू साइन थर्टी हो जाता है वन बाई टू, और टू से सेवन बार में कट जाएगा, एस बराबर हो जाएगा सेवन मीटर।
Displacement 7 मीटर। तो सर्कल में Displacement निकालना हो तो two R sine theta by two, radius पता होना चाहिए और वो दोनों के बीच का एंगल कितना बन रहा है वो पता होना चाहिए, ठीक है। हाँ, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट। चलिए, और कमेंट जरूर करिएगा कि आपको कैसा लगा, और हो सकता है कुछ टॉपिक्स में आपको प्रॉब्लम हो तो कमेंट जरूर करिएगा, हम नेक्स्ट टॉपिक आपके कमेंट का सजेशन देखेंगे, उसके अनुसार लेके आएंगे, ठीक है।